तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में जो हम वुमेन्स यूरो का मैच कवर करने वाले हैं वो रहेगा France women's versus Belgium women's के बीच। मैच का वेन्यू होगा न्यूट्रल इंग्लैंड। किक ऑफ होगा रात में 12:30 AM पे। तो दोस्तों जो है फ्रांस वुमेन टीम है ये वर्ल्ड की one of the best team में काउंट होती है। अगर आपने इनका लास्ट मैच देखा होगा जिसमें इनका मैच इटली से हुआ था, तो क्या बेहतरीन इन्होंने फुटबॉल खेला था। एकदम वैसे ही फुटबॉल खेला था इन्होंने जैसे इनकी मेंस टीम खेलती है विथ एम्बापे, बेंजेमा एंड ग्रिजमैन। इनकी फॉरवर्ड लाइन भी कुछ वैसी ही नज़र आ रही थी। तो बहुत डेडलीस्ट अटैकिंग साइड है फ्रांस वुमेन और इस मैच में क्या पूरे यूरोस में भी ये वन ऑफ द फेवरेट है टाइटल जीतने के लिए। फिलहाल इनकी फीफा रैंकिंग फोर्थ है और बेल्जियम वुमेन एक एवरेज सी टीम है, इनकी फीफा रैंकिंग ट्वेंटी है। तो फ्रांस वुमेन और इनमें जमीन आसमान का फर्क है। इस मैच में फ्रांस वुमेन एक क्लियर कट फेवरेट टीम होने वाली है। अगर मैं आपको इनका वाला ग्रुप दिखाऊं तो इस ग्रुप में फ्रांस और बेल्जियम के अलावा आइसलैंड और इटली भी है। फ्रांस अपना पहला मैच इटली के अगेंस्ट जीत चुकी है, जबकि बेल्जियम ने अपना जो पहला मैच है वो आइसलैंड के अगेंस्ट ड्रॉ किया है। तो आज फ्रांस जीतते ही ये नेक्स्ट राउंड में पहुंच जाएगी और आज बेल्जियम हारते ही टूर्नामेंट से बाहर हो जाएगी। तो बेल्जियम के लिए एक तरीके से डू और डाई वाला मैच जरूर है, बट उनको एक बहुत ज़्यादा टफ अपोनेंट आज फेस करना पड़ेगा। तो ये वो मैच था, पहला मैच फ्रांस ने फाइव वन के मार्जिन से इटली को हरा दिया था और ये पाँच के पाँच गोल उन्होंने फर्स्ट हाफ में स्कोर कर दिए थे। बहुत अच्छा फुटबॉल, बहुत ज़्यादा अच्छा फुटबॉल फ्रांस ने खेला था। गेयोरो इनके अटैकिंग मिडफील्डर ने हैट्रिक मारी थी, कोटोटो और कैस्केरिनो ने भी गोल मारा था। कोटोटो का एक असिस्ट भी था, टोलेटी का असिस्ट था और फुलबैक करचौई का असिस्ट था। तो ये फ्रांस का पहले मैच का रिजल्ट है और ये उनके गोल स्कोरर्स हैं। वहीं बेल्जियम ने आइसलैंड वुमेन के अगेंस्ट एक वन वन का ड्रॉ खेला था। एक जो गोल आया था वो उनकी central defensive midfielder Van Hauwermeiren ने मारा था और ये गोल उनका पेनल्टी में आया था। बाकी ज़्यादा कुछ बताने को है नहीं, आप जानते होंगे फ्रांस इस मैच में एक हैवी फेवरेट टीम होने वाली है। तो स्मॉल लीग में हम फ्रांस को ही बैक करके अपनी टीम बनाएंगे। मैं आपको सजेस्ट करूंगा ग्रैंड लीग में भी आप मैक्सिमम कॉम्बिनेशन फ्रांस फेवर के लिए आना। इस मैच में आप जीएल में अच्छा कर सकते हैं। हाँ, कुछ कभी कभी फुटबॉल में उलटफेर होते हैं, कुछ आप एक दो कॉम्बिनेशन बेल्जियम फेवर के एक दो ड्रॉ वाले ले आ सकते हैं, बट मैक्सिमम जीएल टीम्स में भी आप फ्रांस को ही फेवर करके अपनी टीम बनाना। ग्रैंड लीग में भी आप अच्छा वर्क कर सकते हैं। तो फिलहाल प्रोबेबल लाइनअप पे आने से पहले एक चीज़ कहना चाहूँगा, इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग टीम और, और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं। Telegram Channel का लिंक आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या आपको मिल जाएगा टॉप पिन comment में। वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। फोर्टी टू हंड्रेड के आसपास सबसे वाला चैनल आपको मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स या टॉप पिन comment में जाके Telegram Channel से आप जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए। आते हैं प्रोबेबल लाइनअप पे। पहले फेवरेट्स फ्रांस वुमेन की बात करते हैं। तो मेरे अकॉर्डिंग ये फेवरेट्स है तो मैं इनके ही मैक्सिमम प्लेयर पिक करने वाला हूँ स्मॉल लीग में, यानी कि मैं सेवन प्लेयर फ्रांस वुमेन के ही पिक करूंगा।
तो फ्रांस वुमेन की इलेवन देखते हैं। मैग्निन इनके गोलकीपर होंगी, चार इनके डिफेंडर होंगे पेरिसेट, रेनार्ड, एम्बोक और करचावी। अब अगर किसी एक टीम को क्लीन शीट के लिए बैक करना होगा फ्रांस वुमेन को ही करूंगा, बहुत ज़्यादा अच्छा क्लीन शीट का चांस है, तो मैक्सिमम डिफेंडर हम इनके ही पिक करेंगे। आप चाहे तो ये चारों के चारों पिक कर सकते हैं, बट मैं श्योरली इस मैच में एक एक्स्ट्रा अटैकर ले आऊँगा। फ्रांस जो है आज के अपोनेंट बेल्जियम को थ्रैश कर सकती है, तो इस वजह से मैं अभी के लिए तीन ही डिफेंडर टोटल पिक कर रहा हूँ, बट ये आपके ऊपर है, आप चाहे चारों के चारों डिफेंडर पिक करके चल सकते हैं। फिलहाल इनके डिफेंस में मेरी टॉप थ्री चॉइस रहेंगे रेनार्ड और इनके दोनों फुलबैक्स करचावी और पेरिसेट। रेनार्ड वर्ल्ड की one of the best centre back में काउंट होती है, हेडर में बहुत ज़्यादा सॉलिड है, और मेन चीज़ क्या है ना, ये एक सेंटर बैक होते हुए फ्रांस नेशनल टीम की मेन चॉइस पेनल्टी टेकर है, तो इस वजह से रेनार्ड का इंपॉर्टेंस और ज़्यादा बढ़ जाता है। और अगर आप लास्ट मैच देखेंगे क्या बेहतरीन लॉन्ग डायगोनल बॉल्स ये दे रही थी अपने विंगर्स को, जिससे कि वो आगे के प्लेयर्स के लिए क्रॉसेस वगैरह सप्लाई कर सके, तो इस वजह से भी इंपॉर्टेंट है। करचवी और पेरिसाइड ने लास्ट मैच में बहुत अटैकिंग परफॉर्मेंस किया, इस मैच में भी अपोनेंट बहुत वीक है, तो यहाँ भी ऐसे ही करेंगे, कभी भी इस पोजीशन से असिस्ट गोल कर सकते हैं। करचवी ने तो लास्ट मैच में असिस्ट भी प्रोवाइड किया था। तो ये मेरी टॉप थ्री चॉइस है। इवन एम्बॉक भी हेडर में सॉलिड है, डिफेंसिव वाइज अच्छी है, बट सबको पिक नहीं कर सकते, एक अटैकिंग प्लेयर ले आना है तो एक डिफेंडर ड्रॉप करना पड़ेगा, तो फिलहाल के लिए मैं सेक्रीफाइस कर रहा हूँ एम्बोक को। आप चाहे ये चारों के चारों डिफेंडर को पिक करके चल सकते हैं। बिलबॉट डिफेंसिव मिडफील्ड में खेलेंगे, अभी के लिए मैं इग्नोर कर रहा हूँ। अब मैं मिडफील्ड से पहले फॉरवर्ड थ्री में आता हूँ। कटोटो, कैस्करीनो और डियानी हंड्रेड परसेंट तीनों आपकी टीम में होने चाहिए, फॉरवर्ड सेक्शन में लिस्टेड है। अगर आपने फ्रांस वाला गेम देखा होगा, फ्रांस वर्सेस इटली, पहला हाफ आपने जरूर देखा होगा, तो उसमें देखा होगा ऐसा लग रहा था ये फ्रांस की मेंस टीम के फॉरवर्ड हैं, ये ऐसा खेल रहे थे, डियानी एम्बापे जैसा खेल रहे थे, कटोटो बेंजेमा लग रहे थे और कैस्करीनो लग रही थी ग्रिजमैन जैसी। तो सिंपल है, इनको आप हंड्रेड परसेंट पिक करना, क्योंकि इनमें से जिसको भी ड्रॉप करोगे उनका दिन वो इजीली दो तीन गोल एक दो असिस्ट कर देगा। तो मैं तीनों को पिक कर रहा हूँ। पिछले मैच में कटोटो ने एक गोल एक असिस्ट किया, कैस्करीनो ने एक लॉन्ग रेंज से बेहतरीन गोल मारा, डियानी का गोल असिस्ट नहीं आया, लेकिन अगर आपने देखा होगा इनका गेम राइट साइड से इतनी ज़्यादा इलेक्ट्रीफाइंग थी, ये पेस है इनके पास, स्किल्स बहुत अच्छी है, क्रॉसेस बहुत दे रही थी और वन ऑन वन में किसी भी डिफेंडर को बीट कर सकती है। एकदम इन पे एम्बापे वाले शेड्स नजर आ रहे थे, तो मैं डियानी को भी यहाँ पे अंडर एस्टिमेट नहीं करूंगा, श्योरली भी करूंगा। I think वो हल्का सा इनका गोल के आगे उतना अच्छा दिन नहीं था, लेकिन इन्होंने बहुत ज़्यादा चांस क्रिएट किया और बहुत बार ये गोल मारने की क्लोज आई थी। कटोटो, कैस्करीनो और डियानी, इन तीनों को मैं पिक करने वाला हूँ। कटोटो मेरी इस मैच में कैप्टन भी रहने वाली है। अब गेरोरो ने लास्ट मैच में हैट्रिक मारी थी, वो भी फर्स्ट हाफ में, अटैकिंग मिडफील्डर हैं और ऑल्दो इनके मतलब आप तरी, एक तरीके से पहला गोल देखना एक लकी गोल था, बाकी दो इन्होंने ठीक समय में ठीक पोजीशन में आके गोल मारे, बट स्टिल मैं बहुत ज़्यादा कन्विंस नहीं था इनके गेम से, लेकिन अभी के लिए सेफ रहेंगे। पहले हाफ में हैट्रिक मारी, हाई ऑन कॉन्फिडेंस होंगी, मस्ट पिक रहने वाली है, तो मैं पिक कर रहा हूँ। बट पिछले मैच में भी मैंने इनके प्लेस में टोलेटी पिक की थी और आपको याद होगा टोलेटी सारी कॉर्नर किक ले रही थी, most of the free kick ले रही थी, डिफेंसिव वर्क भी करी थी और उन्होंने असिस्ट भी किया था। I think without goal assist fifty नहीं, एक असिस्ट के साथ फिफ्टी प्लस उन्होंने पॉइंट दिए थे। सेफ जाना है, गोयोरो ही पिक करना, बहुत बड़ा रिस्क लेना है यहाँ पे, चाहे तो टोलेटी के साथ जा सकते हैं, बट फिलहाल मैं सेफ ही जाऊंगा, गोयोरो के साथ जाऊंगा। और बहुत से बंदों ने लास्ट मैच को देखते हुए इनको कैप्टन वाइस कैप्टन भी किया है, तो चाहे तो आप वो भी कर सकते हैं, फॉर्म में तो है, बट मैं अभी के लिए एज अ प्लेयर ही पिक करने वाला हूँ, बट ये आपके ऊपर है। आप एक और चीज़ कर सकते हैं, डिफेंडर सिर्फ दो ही करके आप ये पांचों अटैकिंग प्लेयर को भी कर सकते हैं। ऑल्दो ये ग्रैंड लीग में ट्राई करना, अभी के लिए स्मॉल लीग में रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ। तो ये फ्रांस वुमेन की प्रोबेबल इलेवन थी, लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। पेनाल्टी का मैंने बता दिया, इनकी सेंटर बैक रेनार्ड ने लास्ट टाइम पेनाल्टी ली है, तो मैं एज्यूम कर रहा हूँ रेनाल्डी पेनाल्टी टेकर है। फिलहाल ये मैंने इनके जो वर्ल्ड कप क्वालिफायर्स है उसके स्टेट लिखे, उसमें भी कटोटो टॉप स्कोरर थी, आप ये स्टेट देख सकते हैं। अपोनेंट की बात करने से पहले एक बार फिर से रिमाइंड दिला देता हूँ, इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं। Telegram Channel का लिंक आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, या आपको मिल जाएगा टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। फोर्टी टू हंड्रेड के आसपास सबs वाला चैनल आपको मिल जाएगा, तो जरूर ज्वाइन कर लीजिए Telegram Channel के साथ। ऑलमोस्ट सभी फुटबॉल मैचेस हम वहीं Telegram Channel में कवर करते हैं, जिन मैचेस का वीडियो नहीं आता वो भी मैचेस में वहीं कवर करता हूँ। अब आते हैं अपोनेंट बेल्जियम पे, तो एवरार्ड इनके गोलकीपर इंपॉर्टेंट होंगे बिकॉज फ्रांस बहुत ज़्यादा अटैक करेगी, तो मैं श्योरली इनको पिक करके चल रहा हूँ। चार इनके डिफेंडर हैं, वेंगलुई, कीस, डिने और फिल जेंस। वैसे तो देखा जाए इनके डिफेंडर्स ने लास्ट मैच में अच्छे पॉइंट दिए थे, फिल जेंस हो गया, वेंगलुई हो गया, इनके दोनों फुल बैक्स ने बहुत टैकल्स इंटरसेप्शन किए थे, लेकिन ये वाला मैच ना फ्रांस के अगेंस्ट है, ऑल्दो ये फिर से टैकल इंटरसेप्शन श्योरली कर सकते हैं, बट इस मैच में अलग क्या है पिछले मैच से, ये इस मैच में पाँच से छः गोल भी कंसीड कर सकते हैं, जितनी ज़्यादा अटैकिंग टीम फ्रांस है। तो ऐसा हो सकता है इनके कुछ कुछ डिफेंडर टेन से भी कम, कुछ कुछ हो सकता है नेगेटिव में भी चले जाए। इस वजह से मैं एक भी डिफेंडर पिक नहीं कर रहा हूँ, बट आपको चूज करना है। आप दोनों फुल बैक में किसी के साथ जा सकते हैं, दोनों डिफेंसिव वाइज अच्छी है, मतलब टैकल इंटरसेप्शन दे सकती हैं। फिलहाल मैंने इनका एक भी डिफेंडर पिक नहीं किया है। मिडफील्ड में मैं डेला को इग्नोर कर रहा हूँ, कोई खास नंबर्स है नहीं, बट जो इनकी सेंट्रल डिफेंसिव मिडफील्डर है वैन हेवरमेट, इनको मैं श्योरली पिक करने वाला हूँ। इन्होंने लास्ट मैच में पेनल्टी ली थी, इससे एज्यूम होता है कि ये मेन चॉइस पेनल्टी टेकर है और ये जिस पोजीशन में खेल रही है वहाँ से डिफेंसिव वर्क भी करती हैं। वर्ल्ड कप क्वालिफायर्स में तो इन्होंने तीन गोल और तीन असिस्ट भी प्रोवाइड किए थे। तो ये मेरी नंबर वन चॉइस है। सेकंड चॉइस मेरी डिकैंगनी रहेंगी, ये भी मिडफील्ड सेक्शन में लिस्टेड है, अटैकिंग मिडफील्डर या फॉरवर्ड इन्हें कह लीजिए। वर्ल्ड कप क्वालिफायर में दस गोल तीन असिस्ट इनके भी थे, तो मिडफील्ड में बहुत ज़्यादा अच्छे ऑप्शंस मिले भी नहीं, तो मैं अभी के लिए डिकैगनी को भी पिक कर रहा हूँ, मैं वैन हेवरमेट को भी पिक करके चल रहा हूँ। और मेरी थर्ड मिडफील्डर रहेंगी बाइसमैन्स। बाइसमैन डिसेंट डिफेंसिव ऑफेंसिव वर्क कर सकती है, बहुत ज़्यादा अच्छे खास नंबर नहीं है, लेकिन मिडफील्ड में बहुत ज़्यादा ऑप्शंस भी नजर नहीं आए, तो इस वजह से मैं अभी के लिए बाइसमैन्स को भी पिक करके चल रहा हूँ, क्योंकि वुलरेट हो गई, ओरलिंग्स हो गई, ये दोनों फॉरवर्ड सेक्शन में लिस्टेड हैं। अब वुलरेट ने 15 गोल मारे थे वर्ल्ड कप क्वालिफायर में, 10 असिस्ट किए थे, जो कि बहुत फिनोमिनल स्टेट है। बट अभी प्रॉब्लम क्या है ना, आज मैच है फ्रांस के अगेंस्ट, तो वैसे ही मैं पिक नहीं कर रहा हूँ। दूसरी चीज़, फॉरवर्ड में ऑलरेडी मैं फ्रांस के तीनों फॉरवर्ड पिक कर रहा हूँ, तो इनके लिए मेरे पास स्पॉट भी नहीं है। तो ये वुलरेट को मैं पिक नहीं कर रहा हूँ, और लिंक्स के तो नंबर भी अच्छे नहीं थे, तो इनको तो वैसे ही मैं ड्रॉप कर रहा हूँ। तो इस वजह से मैं फॉरवर्ड पिक नहीं कर रहा हूँ, मैं मिडफील्ड से इन तीनों के साथ जा रहा हूँ। मैं डिफेंडर भी पिक करने में रिलेक्टेंट हूँ, बिकॉज इनके डिफेंडर हो सकता है नेगेटिव में भी चले जाए अगर फ्रांस इनको थ्रैश करती है। तो ये बेल्जियम वुमेन की प्रोबेबल 11 थी। लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। हाँ, आप ग्रैंड लीग में कुछ कुछ टीम में वुलरेट को ट्राई कर सकते हैं। फिलहाल ये बेल्जियम वुमेन के स्टेट है वर्ल्ड कप क्वालिफायर्स के, आप ये स्टेट देख लीजिए। अभी जो मेरी प्रेडिक्शन है, मैं एक थ्री नील या एक थ्री वन फ्रांस विक्ट्री के साथ जा रहा हूँ, बट ये फोर नील फाइव नील तक जा सकता है ये वाला मैच। फिलहाल ये मेरी डेमो रफ टीम है। गोलकीपर मैंने बेल्जियम के लिए, मैंने तीन डिफेंडर फ्रांस के लिए, उनके सेंटर बैक रेनार्ड और उनके दोनों फुल बैक पेरिसेट और करचोई। मैंने यहाँ गियरो लिया, लास्ट मैच के हैट्रिक स्कोरर यही थी। मैंने कटोटो को पिक करके कैप्टन किया, मैंने कैस्करीनो और डियानी दोनों को पिक किया है। यहाँ मैंने उनकी डिफेंसिव मिडफील्डर बेल्जियम की वैन हैवरमेट ले ली, मैंने टिकैगनी लिया और मैंने उनकी जो थर्ड मिडफील्डर है बाइसमैंस उनको पिक किया है। कैप्टनसी मैंने कटोटो को दिया, बट आप गियोरो को दे सकते हैं, आप कैस्करीनो को दे सकते हैं, आप चाहे रेनार्ड को दे सकते हैं। अगर आप कटोटो को मेरी तरह कैप्टनसी दे रहे हैं, वाइस कैप्टनसी में कैस्करीनो गियोरो सेफ ऑप्शन है। हल्का रिस्क लेना है डियानी, इनफैक्ट रेनार्ड को दे सकते हैं, ऑल्दो रेनार्ड को आप जब एज्यूम कर रहे हैं लो स्कोरिंग मैच होगा तभी वाइस कैप्टनसी देना। तो फिलहाल ये मेरी डेमो रफ टीम थी। जो भी मेरी अपडेटेड फाइनल टीम होगी विद कैप्टन वाइस कैप्टन आपको मिलेगी हमारे Telegram Channel में। तो Telegram Channel का लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ज्वाइन कर लीजिए।